आप तो पोफेसर भी हैं मीडिया पराते भी हैं और आपने ये जगह भी दी इसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया और क्या रहते हैं ये लौवी हैं जिसके हम तो मीडिया पत्रकारों को दरसर लौविस्ट होते हैं तो ये पत्रकार लोगों में अब लगता है वो समाज जो दो तीन पिर ही एजुकेशन में आ गया है जैसे आप कहते हैं कि मैं अपने बच्चे को एकनॉमिस्ट बनाओंगा वकील बनाओगा प मेरा इंटर्वू ले रहा है मेरा बेटा कैमेरा एंडिल कर रहा है तो यहां एक ट्रेनिंग हुआ उसको पढ़ाया गया तो रासा सिखाया गया टेक्निकल बाते और अकैडमिक बाते सब बात की गई लेकिन सुमीत के बाद यह दिखाई है सर संट स्टीफन में गजिएशन कर रहे है निशान इशान इशान संदार प्लेयर भी है और गिटार भी बजाते हैं तो सूचिए प्रफेसर है उनके उचाते तो अकर में रहते हमारे पिदा जी प्रफेसर है यह स्किल्स हमारे लोग को शुरू में डेवलप करना परेगा नहीं मैंने आज भासन जो दिया कि कुछ लोगों को छोड़ दिया जाए हमको लगता रेर लोग होंगे जो कि जर्नलिजम को अपना करियर समझते हैं जर्लिजम पढ़ते भी है तो पहले दो बार यूपेस देंगे भीपेस देंगे नहीं होगा तब तब जो है वाते हैं जर्नलिजम करने हम लोंने वाक सब्सक्रिप्शन है तो जितने साथी सुन रहे होंगे खास तोर से दलित बैकवर्ड मैनेटीज और ट्राइब कमिटी के और जितने आईएस आईपीएस बेरोक्राट जजे सुन रहे होंगे उनसे मैं अपील कर रहा हूं कि आपने बेटे और बेटियों को आप क्यों आपके घर में बरकादत क्यों नहीं हो सकती है विस्कुमार क्यों नहीं हो सकता है क्यों नहीं हो सकता है इतने बड़े-बड़े आपने बनाई ही नहीं तो बनाए नहीं तो शिकायत किसे बात का सब चाहता है ना हमारा जो बहुजन जमात है हम साशक वर्ग बनना है क मेकर आपके पास गुरूप नहीं है कुछ जो है 32 में जो सिलेबस पड़ा था उसके बाद है दोजार बाइस होगा नबे साल अभी तक सिलेबस उसका चेंज नहीं हुगा जो टेक्स्ट है उसको हम डिलिवर नहीं कर पा रहे हैं सब्दों में कि आप सुनिए बात हमारे पास मीडिल क्लास है जो जो कि नौकरी पेशावर्ग है तो नौकरी पेशावर्ग अपने बेटा विटी को फिना कर है और पत्रकार नहीं बनाएगा वकील नहीं बनाएगा तो कहां से लेकर आएंगे कि यह लोग कि पासा देता है कि करोड़ां लिए। कि क का यदमर्वम्न कि यहां हे। सब कोरण स्काइए करोड़ो दियाativ हर रेल गहां हो ढहे हड़ज़क नेदारम सुमेंहें वह लेगों हाए हो बाउसा भाद करता हो सुमिठ तुमको थोड़ी बहुत तो मदद करते हैं लोग जिनको इमोशंस मैं देखता हूं तो मेरे बात कंप्लीट सुनिए ना पहले आप संभु कुमार जी आप पुड़ा सुनते नहीं पहले इसलिए संदर बदा जाता है कि जिनको करोड़ रुपया दे रहे हैं अरणर टाइप का पत्रक नहीं पता है ना कैमरा ओन है अभी मैं फिल्म का शूटिंग कर दूंगा किस तरह का रिसोर्स पर जानू पता है ना ना अप औरनों ट्रकार नहीं बना अभाए विए सुमीत जैसे सालिन पत्रकार बना दिया आपने सुमीत खवर पड़ते हैं पत्रकार बनाना है कि लठाइट बनाना है पहले यह बताओ पत्रकार सबसे बारा गुष्टा है आज कर ने ने वह बहुत है एक फोन करता हूं दिल्ली में भी आजांगे अब बात ही ने इसलिए अरनवे रहोगे अरनवे रहोगे ची नीज बनोगे फिर तो मैं जो कह रहा था कि जो चंदा देते हैं तो उनसे कभी सवाल पूछिए कि आपने कितने स्कूल खोलें कितने कॉलेज खोलें कितने मीडिया हाउस खोलें आपने क्या किया सिर्फ ट्रांसफर पोस्टिंग के लिए प्र्रमोशन इ सबसे पहला काम किये थे उस संस्था खोले थे पहले अख़बार निकाले थे मुखनायक उसके बहितकरित भाइसकृत करने सवा लोग मिलते नहीं हम लोगों से कि बाद में मिलेंगे शंभू चाहे ऑफ ड्यूटी मिलेंगे चुपके से मिलेंगे आप घर दे रहें अपनी जगह देते हैं कि हमारे आदे कि यह यह नहीं का अपनी प्रग्राम में सुमीत बताए तो कि इसके मतलब एक एक रूपय एक्स्ट्रा खड़चा हुगा है इसका अरे लोग मिलते नहीं है वहाई आपने तो जगह दे दी यह यह गट्स की कमी है इसकाल जेल जाएंगे तो मैं वही काम कर रहा है जाए क्लास रूम में करूं या क्लास के बाहर करूं हमें सवाल है कि जो आज सम्विधान और देश संकट में है और आज भी आप जो है 1932 में अटके हुए है अभी खत्रा किस से है हम तो सीधा बोलते ना आरे से बीजेपी से देश को और सम्विधान सर्वाल हमको सब पोचते हैं मतलब आप सर्याम बोलते हैं अच्छा हम डर गए तो अमर हो जाएँगे पर बताओ तब हम डर करें अगर हम डर गए तो अमर हो घंए तब बताओ कल दरना शुरू करें तो मरना तो उसको भी है वो चे गोईर्या की एक लाइन है कि हमने कबरिस्तान में उनकी लाशे देखी है उनकी भी कबडे देखी है जो छुन्होंने इस डर से कभी बिरोध नहीं किया तो क्या हो जागा पचास साल तो पार कर लिया हो गया वहुत जब आप सर से मिले इस प्रोग्राम को लेकर हमसे तो लोग मिलता भी नहीं, बहुत सार लोग कटते हैं, वेन्यू के लिए तो एक बार में तियार हो देखे यह दरसल यह था कि हम हर साल कर रहे थे और इस बार हमारी थोड़ी पर्सनल प्रोब्लम्स थी, मेरी पत्नी की तब ठीक नहीं थी, तो जो टाइम तया था उस पे हम नहीं सेडूल कर पाएं, तो अचानक से यह अकिस साल निकलने वाला है, कुछ कर लेते हैं इवेंट तो हमने इवेंट की घोशना की थे और उसके बाद हम सर के पास आये थे, और सर को कहा था कि क्योंकि अभी बजटिंग का पार हमको जो है, यह अपना उफर कर दीजिया, कि यह देखे हमने यहां पे इतना अच्छा काम किया हुआ है, शेड्स बनी हुई है, इस स्पेस का उप यूज कीजिए, तो यह रिली थैंकूल टू डूक्टर रतनलाल और शालिनी मैम जिन्होंने इस पूरे इवेंट को कह कि अपना घर दे दिया, अबलब घर समझ रहे हैं, जहां आपकी एमोशन जुड़े होते हैं, आपने एक एक पोदा लगाया है, तस्वीरे लगाई है, कहां पोट्स रखे हुए, बहुत सारे पोदा ठूट गया है, तो वो, सर एक बात है, क्या अब वक्त आ गया है, कि एक मीडिया एक बात पहले सुन लेजिए, जितने यहां पर आये हैं, दोस्त हमारे, उन सब को फ्री आफ कॉस्ट पढ़ाया गया, एक रुपया भी किसी से नहीं लिया गया, हम लोग तो बगएर रिसोर्स लिए होते हैं, तो मैंने पहले कहा कि जो रिसोर्स करोणों पर चंदा ले रहे हैं, या तो आप सबाल बुचिए हैं, उन लोगों से, संगठन वालों से अने तो चंदा देना बंद के हैं, प्राइवट इंस्टूट में हम जान नहीं सकते है पाँच लाग, छे लाग, दसलाग तक फिए स्ट्रक्चर है, एक सोशल जस्टिस के नाम पर इंस्टूट एक और अपसन है, देखिए, मीडिया के इंस्टूट तो अल्रेडी हैं, आप जहां से पढ़े में, जहां से पढ़ा इंस्टूशन से से सारे सरकारी हैं, लिग वह को देखिए, उन्होंने अपने पूरी एकॉनमी तयार कर दी, पैरलेल इंस्टूशन से कड़े कर दिये साइथ, दुनिया के सबसे महेंगी एंकर हैं, ब्लेक हैं, और कितना शांदार वहां का कल्चर अनुभव है, उन्होंने हर एक पैरलेल इंस्टूशन से उसमें एक बा सबसे कलचर देवलप किया। और हमारे क्वारे लोग कई दर्शक से आइन, हुकमरान बनने के लिए सिर्क मलें नहीं बनना होता नुगता है, प्रोफसर बनना होता है, इंटलेक्टूल बनना होता है, तो ब्लैक मुवमेंट से भी जितना भाशन देता है, यह सब नेता लो कि राहुल गांदेवी भारत जोरो जातरा कर रहे हैं चलिए 500 आदमी खड़े हो जाते हैं इसे प्लेकाट लेके कि राहुल बाबा हमारे 500 बच्चों को स्कॉलर्शिप दो बताओ इस पर क्या बोलना है मोदी जी हमारे 500 बच्चों को बिदेश वेजो तो यह नहीं करना है समझा काम है सुनो बोलो कि जो पैसा रखा हुआ है बेनामी जमीन खरीद रहा है अपतनी का जेवर खरीद रहा है उन नेता सब को बोलो या सब आई भी बला सी वी आई बला सब को पता है कि कहां कितना पैसा किसका इनवेस्ट हुआ पड़ा नहीं नहीं हम जानते हैं कितना सब्सक्राइब किजिए आप इतना जरूर कड़िये कि इन सब चैनलों को सब्सक्राइब किजिए सब चैनलों को आप सब्सक्राइब कर सकते हैं यह भी एक बरी मदद होगी